नमस्ते, आप सब कैसे हैं? और रामनवमी की आप लोगों को हार्दिक शुभकामनाएँ था। और देखिए, ये बीतने के बाद से ना नवरात्रि सबको चटपटा खाने को मन करता है। इसीलिए हमने देखिए, ये आज पनीर और शिमला मिर्च, प्याज मिक्स के कढ़ाई पनीर बनाया है। यही सामग्री है, पनीर है 200 ग्राम और ये कुछ प्याज कटा हुआ, टमाटर और छोटे में शिमला मिर्च भी काट के रखे हैं उसमें और ये छोटे छोटे प्याज भी और ये हम मसाला सिलवट पे पीसेंगे। सील समझते हैं ना जो गाँव में मिलते हैं। और ये एक पॉकेट वाला मसाला है और हमने कढ़ाई रख के और उसमें सरसों ऑयल डाल दिया। आप जिस ऑयल को खाते हो वो ऑयल डाल सकते हैं, जैसे आप जो भी कुकिंग ऑयल खाते हैं। और थोड़ी सी पनीर को हम सॉफ्ट कर लेंगे, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी सॉफ्ट करेंगे। पहले हमने पनीर को डाल दिया और डालने के बाद से हम थोड़ी सी सॉफ्ट करेंगे पनीर को। और पनीर को सॉफ्ट करने के बाद से जो प्याज था ना बड़ा साइज़ जो कढ़ाई पनीर में डालना था, उसको भी थोड़ा सॉफ्ट करेंगे उसी तेल में। ज़्यादा तेल एक ही बार हमने सौ ग्राम के लमसम तेल डाल दिया था। उसके बाद ये शिमला मिर्च को भी थोड़ा सॉफ्ट करेंगे और ये हम तीनों एक साथ एक बर्तन में निकाल लिया है। अब इसके बाद हम मसाला भूजेंगे। मसाला में हमने क्या किया है ना कि पहले हमने जीरा का फ़ोरन दे के और सूखा मिर्च डाला था और उसके बाद से हमने इसको क्या किया है कि ये मस, ये दिखा रहे हैं आपको। और मसाला ये पहले दिख गया है, बाद में आपको दिखा रहे हैं कि ये पहले हमने जीरा का तड़का और उसके बाद उसमें सूखा मिर्च और उसके बाद जो कटा हुआ छोटा वाला प्याज था ना, उसको डाले थे। ये देखिए, पहले ये अदरक लहसुन का पेस्ट है, कूटा हुआ है। अदरक लहसुन और थोड़ी सी हरा मिर्च का कूटा हुआ पेस्ट है। उसके बाद जो प्याज कटा हुआ था उसको हमने डाल देंगे और डालने के बाद इसको फ्राई करेंगे। लाइट की थोड़ी प्रॉब्लम थी, इसीलिए वीडियो अंधेरा हो गया है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग अच्छे से देखेंगे तो समझ में आ जाएगा रेसिपी। और उसके बाद जो हमने वो मसाला पीसा हुआ था ना सील पे, ये हल्दी और लहसुन और उसके बाद से ये मिर्ची और ये जीरा मिर्च सिर्फ ओनली। और उसके बाद से पीसने के बाद से हमने देखिए अभी लाइट आ गया। उसके बाद अच्छी तरह से उसको फ्राई किया है और फ्राई करने के बाद से हमने इसमें शिमला मिर्च और प्याज डाल देंगे। हम कढ़ाई पनीर है, इसमें पानी ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है और नहीं इसमें कोई दही और दूध या मलाई ऐसे कुछ नहीं है ख़ास, बस नॉर्मल सी है रेसिपी और हर कोई ट्राई कर सकता है, अच्छा भी लगेगा, चटपटा है। क्योंकि नवरात्रि बीतने के बाद से हर किसी को थोड़ा चटपटा खाने को मन करता है।
तो जो लोग नॉन वेज खाते हैं तो उनकी तो बात अलग है, लेकिन जो वेज खाते हैं, प्योर वेजिटेरियन जो है, वो अच्छे से ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं और एक चटपट चटपटा सा रेसिपी बना के खा सकते हैं, एकदम हल्का फुल्का। ज़्यादा इसमें मसाला भी नहीं है और और इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं है। और ये हम थोड़ी सी पानी डालेंगे, सूखा ही रखेंगे इसको, बस इतना ही पानी। छोट, समझ लीजिए कि एक छोटा गिलास से आधा गिलास पानी है। और इसको डाल के अच्छे तरह से हम चला के और चलाने के बाद से इसके बाद से देखिए हम ये पूरे खोल रहे हैं सब्ज़ी मेरा। और उसके बाद हमने रोटी से रख दिया है और आपको दिखा रहे हैं कि इतना ही सूखा हुआ हमने बनाया है। ज़्यादा इसको सुखाया भी नहीं है और ज़्यादा ये भी नहीं है, जूसी भी नहीं है। और आप रोटी चावल जिससे मन करे उससे खाइए। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, लाइक सब्सक्राइब कीजिए।